First of all good morning to all of you. तो अपन करते हैं भाई लेक्चर नंबर सेवन देखते हैं। तो अपन लास्ट लेक्चर में हम देख चुके थे क्वेश्चन नंबर दो सौ बावन तक, लास्ट यूनिट भी खत्म हो चुकी थी और अपनी नेक्स्ट यूनिट है moment of inertia question number 253। तो अपन क्वेश्चन नंबर 253 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 253, ये जो यूनिट है पहले बता दूँ आपको, सारी की सारी हमारी फॉर्मूला बेस्ड है, आपको मालूम है। सारे के सारे सेक्शन के लिए आपको पता होने चाहिए कि इस सेक्शन के हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, सीजी कहाँ पर होगी। वो टेबल मैंने आपको बताई हुई है, अ, अपने थ्योरी बैच के अंदर और अपने एक बुक के अंदर भी है। तो आपको फॉर्मूले याद होंगे तभी ये वाली यूनिट आप अटेम्प्ट कर पाओगे। इंडिविजुअल के अपन फॉर्मूले डेवलप नहीं करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 253 क्या कहता है। ये कहता है moment of inertia of a lamina is also called as. Moment of inertia क्या होता है हमारा? सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया, उसी को अपन क्या बोलते हैं? Moment of inertia. मान लीजिए <clears throat> ये हमारा सेक्शन था, तो इसका हमने मोमेंट ऑफ एरिया निकाला। मोमेंट ऑफ एरिया क्या होता है? ये जो टोटल एरिया है उसका किसी बेस के रेस्पेक्ट में आप मोमेंट निकालो, टोटल एरिया, और इसका सीजी सेंटर पे था तो यहाँ से डिस्टेंस मान लीजिए मेरी वाई है, तो आपने क्या किया, इस कंप्लीट एरिया इनटू में वाई बार कर दिया, तो ये क्या कहलाएगा मेरा मोमेंट ऑफ एरिया, ये मोमेंट ऑफ एरिया कहलाएगा। लेकिन मैं इसका इस इसका मैं एक बार और मल्टीप्लाई कर दूँ इसी वाई से, इसी डिस्टेंस से वाई बार से एक बार और मल्टीप्लाई कर दूँ, तो ये क्या कहलाएगा मेरा सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया। ये तो मोमेंट ऑफ एरिया था, ये क्या था मेरा मोमेंट ऑफ एरिया। इसका मैंने क्या किया, एक बार और मो-, डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दिया, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस से, तो ये मेरा कहलाएगा सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया। और इसी को अपन क्या बोलते हैं, ए वाई स्क्वायर को आई, मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है मेरा, second moment of area, option B. Question number 254, ये क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 254 आपसे कहता है moment of inertia is a concept applicable in case of. Moment of inertia हमारा होता क्या है एक्चुअल मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये वो क्वांटिटी होती है, वो चीज होती है जिसकी बदौलत कोई भी बॉडी अपने आप को घूमने से रोकती है। मान लो मैं हूँ तो मुझे कोई इस तरह से कोई फोर्स लगा रहा है तो मैं क्या कर-, हो जाऊँगा भाई, ऐसे है मैं यूँ रोटेट हो जाऊँगा, लेकिन मेरे अंदर क्या है, जड़त्व आघूर्ण मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, जिसके कारण मैं घूम नहीं रहा हूँ, मैं रुका हुआ हूँ। जितना ज़्यादा आई होगा उतना ही ज़्यादा मेरे अंदर रोटेटिंग प्रॉपर्टी, जो रोटेटिंग जो टेंडेंसी है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जितना ज़्यादा होता है बॉडी का उतना ही बेहतर बॉडी होती है, उतना ही बेहतर क्रॉस सेक्शन होता है। तो रोटेटिंग बॉडी के लिए अपन इसको अप्लाई करते हैं कि भाई ये रोटेशन को रोकने के लिए ही होता है वाला पैरामीटर। तो किसके लिए होता है हमारा, ये रोटेटिंग बॉडी के लिए। 254 में क्या आएगा हमारा, ए आएगा। क्वेश्चन नंबर 255 क्या कहता है, the sum of the moment of inertia about may, may जो लिख रहा है ना, मे की जगह काट देना, मिसप्रिंट है, इसकी जगह लिखना आप एन ई, ठीक है ना।
About any orthogonal axis is sum of moment of inertia. कोई भी ऑर्थोगोनल, ये मान लीजिए मेरा रेक्टेंगुलर सेक्शन है तो तीन एक्सिस हैं इसकी, ये एक्स, वाई और ये जेड। तो चाहे मैं एक्स और जेड दोनों परपेंडिकुलर एक दूसरे के, तो देखो ना एक, तो कोई भी दो एक्सिस एक्स वाई, ये इसको एक्स मान लो, ये एक्स ये वाई और ये वाई ये जेड, तो चाहे मैं एक्स और जेड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया को जोड़ूं, चाहे वाई और, अ, जेड का, चाहे एक्स और वाई का, सम योग क्या रहेगा, हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तीनों की वैल्यूज अलग-अलग है लेकिन योग क्या रहेगा, कांस्टेंट रहता है। तो इसमें आंसर मेरा आएगा option B. Two, two fifty five में क्या आएगा, ऑप्शन बी आएगा। 256 ये क्या कहता है, the ratio of the moment of inertia to the span length is called. I by L को अपन डिनोट करते हैं के से, ये कहलाता है मेरा रिलेटिव स्टिफनेस। ये टर्म मैं आपको कम पूरे पूरे डिटेल में बताऊंगा स्ट्रक्चरल एनालिसिस सब्जेक्ट के अंदर, वहां पर मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है, वहां पर काम आती है ये। तो आपको फिलहाल ये ध्यान रखना है, आई बाई एल क्या होता है हमारा, के, के का मतलब क्या होता है, रिलेटिव स्टिफनेस, वहीं पर काम आता है ये वाला पैरामीटर। और जिन्होंने ऑफलाइन क्लासेस ली उनको मालूम होगा, ये मैंने पढ़ाया हुआ है अच्छे से। तो ये के का मतलब क्या होता है, <clears throat> relative stiffness. 257, the centre of gravity of a uniform lamina. Lamina का मतलब होता है भाई कोई भी लेयर, कोई भी परत, कोई भी सरफेस, उसको बोलते हैं लेमिना। लाइज एट, तो centre of gravity uniform lamina है, यूनिफॉर्म है भाई, तो उसकी कहां पर होगी, यूनिफॉर्म का मतलब दोनों तरफ से सिमेट्रिक है, सेंटर पर ही होगी उसकी। कहां पर होगी इसकी, सेंटर पर होगी। कहां होगी इसकी, सेंटर पर होगी, सेंटर पर होती है। Mid point of its axis, जो भी इसका मिड पॉइंट है उसके एक्सिस पर। इसमें लिख रहा था सी ऑप्शन है the centre of the heavy portion. अरे हैवी पोर्शन का मतलब ये है, अगर ऐसा होता तो ये सीजी है, इसका हैवी पोर्शन ये है, इसका सीजी यहाँ यहाँ होगी क्या, नहीं, इसके कहाँ पर होती है, mid point of the axis, जो एक्सिस है उसके मिड पॉइंट पर होती है। अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 258 देखते हैं, ये क्या कहता है। 258, the centre of gravity of a semi circular body of radius 10 centimetre lies at following distance above base. इसकी पूछ रहा है ये कहां पर होती है बेस से, आपको मालूम है four R upon three pi होती है ये। तो फोर are कितना है रेडियस, 10 सेंटीमीटर, अपॉन में थ्री इंटू पाई कितना होता है, बाईस बटे सात या तीन पॉइंट एक चार, कुछ भी बोल दो आप। तो चार ढाई का चालीस बटे तीन इंटू तीन पॉइंट एक चार, इसको आप तीन ही मान लो, तीन तीन नौ हो गया, तो चालीस में नौ का भाग दो, नौ चौक छत्तीस, तो चार पॉइंट कुछ आना चाहिए आंसर हमारा। ऑप्शन कौन सा हो गया, सी। एग्जैक्ट नहीं निकालना, सौ बार बोल दिया मैंने, कैलकुलेशन वहां पर आपको ऐसे ही करनी है क्योंकि कैलसी होगा नहीं और ऐसी वैल्यूज नहीं बोलेगा चार पॉइंट चौबीस, चार पॉइंट पाँच, ऐसे आंसर मिलेंगे। तो क्या आंसर आएगा इसमें हमारा, सी। तो 259 देखते हैं, ये कहता है the moment of inertia of a rectangular section of width B and depth D भाई विड्थ बी और डेप्थ डी। अब देखो इनके अंदर, इन क्वेश्चंस के अंदर मैं आपको काम की चीज़ बता दूं, काम की चीज़ ये आप अच्छे से पढ़ लेना। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है क्योंकि इनके केवल फॉर्मूले हैं, फॉर्मूले आपको मालूम है, इसमें कुछ बताने वाली यूनिट नहीं है ये वाली, आप अपने आप भी कर सकते हो। जो मिस्टेक्स होती है मैं आपको वो बताता हूँ। मिस्टेक्स ये होती हैं, आपको उसने बोला रेक्टेंगुलर बॉडी है तो उसका जो सीजी है उसके सापेक्ष में होता है अपना B D cube upon twelve, ठीक है भाई। उसने सीजी के सापेक्ष पूछा ही नहीं, उसने तो यूं कहा था इसका इसके बेस के सापेक्ष बताओ, तो बेस के सापेक्ष में तो B D cube upon three होता है, ट्वेल्व नहीं होता, ये तो सीजी के सापेक्ष होता है। बात क्लियर है कि नहीं? और क्या गलती कर सकते हो आप, उसने आ-, आपने जल्दबाजी में पढ़ा था केवल उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, आपने ये लगा दिया जबकि ये था, आपका गलत हो गया। उसने आपको बोला कि भाई उसकी जो विड्थ है वो तो है डी और जो उसकी डेप्थ है वो है बी, उनके नोटेशन चेंज कर दिए, विड्थ को वो डी बोल रहा है, डेप्थ को बी बोल रहा है। कोई कह के मर गया क्या कि विड्थ को बी से डिनोट करो और डेप्थ को डी से? अरे भाई उसने डी से, इसको डी से कर दिया, इसको बी से कर दिया। अब कह रहा निकालो, तो हमारा आंसर क्या हो गया, यहां पर बी तो हो गया मेरा D, D B cube upon twelve, X axis के सापेक्ष ही हो गया यही, ये वाई के सापेक्ष नहीं, ये एक्स के सापेक्ष ही हो गया, उसने नोटेशन। तो अब आंसर हमारा ये है, आपने यही लगा दिया। तो यहाँ पर इन क्वेश्चन में यही गड़बड़ी होगी, आप तसल्ली से देख लेना कि वो किस एक्सिस के सापेक्ष पूछ रहा है और कौन से डायमेंशन को उसने नोट किया हुआ है। अब ध्यान से पढ़ो, the moment of inertia of a rectangular section of width B, width B दे रखिए, कोई नॉर्मल क्वेश्चन हो गया वो तो, and depth D about an axis passing through CG and parallel to its width. तो अपनी एक्सिस से पास हो रही है और किसके पैरेलल है, विड्थ के पैरेलल है, मतलब ये वाली होगी, विड्थ के पैरेलल तो यही होगी ना एक्स एक्स, तो एक्स एक्स नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, तो बी डी क्यूब अपॉन में ट्वेल्व, आंसर क्या आ जाएगा मेरा सी। तो ये नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 260 देखेंगे अपन, ये क्या कहता है, the moment of inertia of a rectangular body of width D. अब देखो उल्टा कर दिया, विड्थ तो दे दी उसने डी और डेप्थ दे दी क्या, बी दे दी, डेप्थ दे दी B, about its horizontal axis at mid depth. यहां पर मिड डेप्थ मतलब इसके रेस्पेक्ट में पूछ रहा है वो, तो आपको दो ही चीज देखनी थी कि इसमें बी डी किसको बोला हुआ है और इसके सापेक्ष पूछ रहा है या ये, इसने इसके सापेक्ष पूछी, तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, ये small D B cube upon twelve, answer D B cube upon twelve. जबकि सब क्या लगाएंगे, बी लगा देंगे, आंसर बिल्कुल गलत है। तो आंसर क्या आएगा 260 में ए। यही थे मिस्टेक वाले पॉइंट जो हमको गलती नहीं करनी। नेक्स्ट देखो, the moment of inertia of a rectangle of base B and height H. यहां पर इसको तो बोल दिया बी और हाइट को बोल दिया एच, बोल दिया डी नहीं बोला, कुछ भी बोलो। अबाउट the base, अब किसके रेस्पेक्ट में पूछ रहा है भाई, बेस के रेस्पेक्ट में। तो भैया बेस के रेस्पेक्ट में मेरा B D cube upon three होता था, यहां पर बी डी की जगह बी एच क्यूब अपॉन में थ्री हो गया। तो कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन है ये। तो 261 में मेरा सी आएगा। 262 देखेंगे अपन, ये क्या कहता है, 262 क्या कहता है? <clears throat> The ratio of the moment of inertia of a rectangular section about its base and an axis parallel to its base and passing through its centre of gravity. मतलब क्या कह रहा है, एक तो ये इसका बेस मान लो आप बी बी डैश है ये, ठीक है, या बी बी मान लो, तो इसके रेस्पेक्ट में जो हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, इसके रेस्पेक्ट में जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो और इसके रेस्पेक्ट में जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, इन दोनों का रेशो पूछ रहा है। तो इसके रेस्पेक्ट में क्या होता है मेरा B D cube upon three, और इसके रेस्पेक्ट में क्या होता है B D cube upon twelve, twelve ऊपर थ्री नीचे, क्या आ गया आंसर चार। उल्टा पूछता इन दोनों का रेशो बताओ तो तीन बटे बारह बराबर एक बटे चार, तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें मेरा चार आ जाएगा। टू सिक्सटी थ्री देखते हैं अपन, टू सिक्सटी थ्री क्या कहता है, तो बहुत ईजी यूनिट है हमारी। A beam section is twenty centimetre wide and sixty centimetre deep, what is section modulus of the section. बीस सेंटीमीटर चौड़ी, साठ सेंटीमीटर गहरी है, इसका सेक्शन मॉडुलस। भाई सेक्शन मॉडुलस क्या होता है, जेड बराबर आई बाय वाई। ये वो पैरामीटर होता है जो क्या बताता है, किसी भी बीम की स्ट्रेंथ को बताता है। जितना ज्यादा ये होगा उसकी स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होगी। आई बाई वाई होता है हर सेक्शन के लिए, आप डायरेक्टली आपको याद रखने हैं, एक चार्ट इसका बनाना है आपको सीजी हर सेक्शन के लिए, उसका आप सीजी लिखोगे, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन लिखोगे, उसका सीजी लिखोगे, सीजी के बाद में आप क्या लिखोगे उसका I X X, I Y Y और I Z Z बोलो उसको, चाहे जे बोलो, कुछ ही बोलो, और उसका सेक्शन मॉडुलस। इसका चार्ट भी आप बना लेना और उसको याद रख लेना। तो आपको मालूम है ये जो मैं, तो आई अपॉन वाई होता है, आई कितना होता है B D cube upon twelve rectangle का, ये रेक्टेंगल ही तो है। वाई क्या होता है, वाई का मतलब होता है जो न्यूट्रल एक्सिस है उससे एक्सट्रीम फाइबर की डिस्टेंस। एक्सट्रीम फाइबर का मतलब होता है दूरस्थ फाइबर। भाई रेक्टेंगल सेक्शन है तो देखो इसका सीजी सेंटर पर होता है, सेंटर से टॉप वाले फाइबर की दूरी और बॉटम दोनों की बराबर है कितनी, टोटल डेप्थ का हाफ। यहां से ये वाली दूरी और इस वाले फाइबर दोनों की दूरी बराबर है, क्यों? क्योंकि बिल्कुल सेंटर पर होता है। लेकिन अगर मेरी बात होती ऐसा कोई सेक्शन होता तो उसका सीजी कहाँ होता, यहां होता, तो यहां पर मेरा वाई क्या होता, ये देखो मान लो ये, ये इस सीजी से और इस वाले फाइबर तक की डिस्टेंस है मेरी साठ और यहां से इसकी डिस्टेंस है मेरी, अ, चालीस, तो मेरा वाई कौन सा लेता, मैं ज़्यादा वाला लेता ये। तो ये बात ध्यान रखना आप, वाई क्या होता है हमेशा हाफ डिस्टेंस नहीं होती, वो न्यूट्रल एक्सिस से टॉप, अ, मतलब एक्सट्रीम फाइबर, एक्सट्रीम का मतलब चाहे ये हो टॉप वाला चाहे बॉटम, जो भी दूरस्थ है उसकी दूरी, तो दूरस्थ यहाँ पर ये है। तो अपने रेक्टेंगल वाले केस में तो अपन को पता है भाई बराबर होते हैं दोनों, तो मैं इसको क्या लिख देता हूँ, डी बाय टू लिख देता हूँ। तो जब आप ये करोगे तो डी से डी कैंसिल और ये टू से ये छः बार B D square by six. तो रेक्टेंगल के लिए ये हो गया मेरा B D square by six होता है। किसके लिए? रेक्टेंगल के लिए। अगर मैं आपको बोलूँ स्क्वायर के लिए तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर में बी और डी एक ही चीज़ होती है, तो वहाँ डी क्यूब बाय सिक्स हो जाएगा। कुछ भी बोल दो आप उसकी, जो स्क्वायर की बी और डी विड्थ और डेप्थ दोनों एक ही चीज़ होती है, ए मान लो उसकी साइड तो ए क्यूब बाय सिक्स हो गया। और हमारा जो अगर मेरा क्या है सर्कल है तो सर्कल के लिए जेड क्या हो जाएगा, pi D four by sixty four, तो ये होता है, और ये होता है डी बाय टू। तो ये हो गया इसका D cube pi D cube by sixteen, sorry thirty two. ये हो गया इसका क्या जेड किसका, सर्कल का। तो आपको सारे के सारे पता है, तो आपको डायरेक्टली ध्यान रखनी है values, pi D cube by thirty two, तो ये बार बार नहीं निकालेंगे B D square by six. अब आप निकाल लो कितना होगा B D square by six, तो बी कितना दे रखा है बीस, डी साठ का स्क्वायर मैंने बोला ऐसे ही लिखना है हमेशा, अपॉन में छः, छः से छः कैंसिल, छः दूनी बारह और एक दो तीन, तो कितना आ गया मेरा बारह हज़ार, कौन सा क्वेश्चन था ये, बारह हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। तो टू सिक्सटी थ्री में आ गया मेरा ए आ गया ऑप्शन। अब देखते हैं अपन टू सिक्सटी फोर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू सिक्सटी फोर क्या कहता है भाई, टू सिक्सटी फोर को भी देखते हैं। ये कहता है the moment of inertia of a circular section about its axis pi D four by sixty four. Circular का क्या होता है pi D four by sixty four. अगर मैं इसको निकालना चाहूँ रेडियस के टर्म में तो क्या हो जाएगा, डायमीटर होता है रेडियस का दुगना, तो टू are की पावर चार अपॉन में सिक्सटी फोर, दो की पावर चार, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, pi R four by sixty four या फिर pi R four by four. अब चाहे मैं ये बोलूँ चाहे ये बोलूँ, both are one of the same thing. Radius के टर्म में pi R four by four, diameter pi D four by sixty four. तो अपना आंसर टू सिक्सटी फोर में क्या आएगा मेरा, ए आएगा। Question number two sixty five, two sixty five क्या कहता है, moment of inertia of a circular plane lamina about its centroidal x axis is given by pi R four by four. इसमें आर के टर्म में है तो क्या होगा मेरा, pi R four by four. अब देखते हैं अपन question number two sixty six. The ratio of moment of inertia of a circular plate and that of a square plate for equal depth is. Moment of inertia का रेशियो पूछ रहा है इस सर्कल का और स्क्वायर सर्कल दोनों की डेप्थ क्या है, इक्वल। डेप्थ आप ए मान लो, इसकी भी डायमीटर टोटल ए मान लो, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है पाई, यहाँ पर डायमीटर ए है, pi D four by sixty four, इसका यहाँ पर ए दे रखा है ए फोर बाय ट्वेल्व, यही तो होता है भाई। तो आपको रेशियो तो पूछ रहा है, आपने भाग दे दिया। सर्कुलर और इसका ही पूछ रहा है ना, हाँ सर्कुलर इसका पूछ रहा है। तो देखो ए फोर से ए फोर कैंसिल, ऊपर पाई बच गया बारह ऊपर, ये आ गया मेरा पाई बच गया एक तो ऊपर, और ये बारह बटे चौंसठ, तो ये मेरा कितना हो गया, चार तिया बारह, सोलह चौ three pi by sixteen, three pi by sixteen option C हो गया। कब कैसे पता चला मुझे, जब मुझे इन दोनों की वैल्यूज पता थी तब। मैं इसे मिटाता हूं तो क्वेश्चन नंबर 266 में क्या आएगा मेरा, three pi by sixteen. Question number 267, the moment of inertia of a triangular section about its base, base के रेस्पेक्ट में, अब ट्रायंगल की बात आती है, वही दो कहानी, एक तो सीजी के रेस्पेक्ट में, तो सीजी की तो ये एक्सिस है, बेस मेरा बी बी है, तो बेस के रेस्पेक्ट में ये इसकी विड्थ बी होती है, ये इसकी हाइट है मान लीजिए एच, ये बी मान लीजिए। तो अगर मैं सीजी के रेस्पेक्ट में बोलूँ तो होता है बी एच क्यू अपॉन छत्तीस, और बेस के रेस्पेक्ट में क्या होता है B H Q upon twelve. ध्यान रखना भाई, ये तो बेस के रेस्पेक्ट में और ये सीजी के रेस्पेक्ट में। तो इसने किसके रेस्पेक्ट में पूछा है, इसने पूछा है अबाउट इट्स बेस, तो B H Q, B H Q upon में ट्वेल्व, तो आंसर क्या आएगा मेरा बी एच क्यू अपॉन में ट्वेल्व, बेस के रेस्पेक्ट में पूछा था। तो टू सिक्सटी सेवन में क्या आएगा मेरा, बेस के रेस्पेक्ट में सी आएगा। क्वेश्चन नंबर 268 देखते हैं, 8 में क्या रहा है, moment of inertia of triangular section about an axis passing through its centre of gravity. वही क्वेश्चंस कंफ्यूजन आपको पैदा करेंगे। मैंने आपको बोला दो चीज चेक करनी है, विड्थ दे रखी है, क्या आपको, अ, डायमेंशन किसको बोल रखा है, विड्थ किसको, डेप्थ बोल रखा है, किस एक्सिस के रेस्पेक्ट में पूछ रहा है, सेंट्रोइडल या फिर बेस। इसमें किसके रेस्पेक्ट में पूछ रहा है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, तो क्या आएगा बी एच क्यू अपॉन में छत्तीस। तो देखो दोनों क्वेश्चन में सड़सठ और अड़सठ में दोनों ही ऑप्शन है, सॉरी सड़सठ में बारह है और अड़सठ में हमारा दोनों ऑप्शन है ए और बी, तो आंसर कौन सा आएगा, बी आएगा। क्वेश्चन नंबर 269 देखते हैं, ये कहता है for a triangular section the ratio of moment of inertia about its base and about a centroidal axis. तो इन दोनों का रेशो पूछ रहा है, बेस के रेस्पेक्ट में और इसके रेस्पेक्ट में, तो इसमें इसका भाग दे देता हूं, बेस में तो ये होता है, इसमें होता है छत्तीस, छत्तीस ऊपर बारह नीचे, तीन आंसर। वैसा ही क्वेश्चन हो गया, तो इसमें क्या आएगा, ऑप्शन सी आएगा। 270, question number 270, at any point of a beam the section modulus may be obtained by dividing the moment of inertia of the section by, अरे भाई सेक्शन मॉडुलस क्या होता था, आई बाय वाई। तो ये कह रहा है इसमें आई में किसका भाग दोगे, सेक्शन मॉडुलस के लिए ऑप्शन देखो, डेप्थ ऑफ द सेक्शन, ये डेप्थ होती है क्या, नहीं।
Depth of the neutral axis, depth of neutral axis, ये बात बिल्कुल सही है। आप देखो अभी आपने, अभी आपको समझ नहीं आया कि ये यार डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस कैसे होगी। आपने सी देखा maximum tensile stress at the section, आप ये मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस होते हैं क्या, मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस, तो ये तो क्लियर हो गया ना, तो ए है ना सी है ना डी है, आंसर कौन सा हो गया हमारा, बी हो गया, ठीक है। लेकिन आपको बी अब भी समझ नहीं आएगा बी क्यों है। सर ने तो बोला था कि न्यूट्रल एक्सिस से जो हमारा एक्सट्रीम फाइबर होता है, दूरस्थ फाइबर, उसकी दूरी होती है, बिल्कुल सही बात है। अगर मैं इस फाइबर से बोलूं, फाइबर से वाई क्या हो गया मेरा, डेप्थ ही तो हो गई, कहां तक की, न्यूट्रल एक्सिस तक की डेप्थ हो गई। अगर मैं इस फाइबर से देख रहा हूं तो वाई क्या है, इस फाइबर से इस न्यूट्रल एक्सिस तक की डेप्थ है। तो ये हमारा आंसर बिल्कुल सही आंसर क्या आएगा, बी आएगा। तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं अपन 271 देखते हैं। 271 क्या कहता है, the ratio of moment of inertia about the neutral axis to the distance of the outermost point of the section from the neutral axis is called. अरे I upon Y section modulus कहलाता है। 271 में क्या आएगा मेरा, बी आएगा। Question number 272, the section modulus of a rectangular section about an axis through is लिख रहा है ना, इज, is इसको आप लिख लो its, through its C G is, पहले वाले इज को आप इट्स लिख लो। कितना होता है B D square by six, अभी मैंने आपको बताया था B D square by six. तो 272 में क्या आएगा मेरा, B D square by six. 273, a beam of square section is used with its diagonal horizontal, the modulus of section of the beam is given by. देखो भाई, अगर ये तो मेरा स्क्वायर था जिसकी साइड थी ये, अगर मैं इसको क्या कर देता हूँ, इसका जो डायगोनल ये है ना, ये डायगोनल, डायगोनल क्या होगा मेरा, देखो भाई कर्ण हो गया, कर्ण का स्क्वायर क्या, कर्ण को आप एक्स मान लो, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब और आधार बराबर, तो एक्स स्क्वायर बराबर टू ए स्क्वायर, स्क्वायर को हटाओगे तो रूट आएगा, तो क्या हो गया ये ए रूट टू, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी मेरी ए रूट टू, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं इस तरह से टेढ़ा कर देता हूँ कि डायगोनल को तो हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ, मतलब इसको आप ए बी सी और डी मान लो, तो ए सी को तो मैंने कर दिया हॉरिजॉन्टल, बाकी चीज़ें ऐसे आ गई ए ए ए और ए, ये है मेरा ए रूट टू। इस वाले केस में जो मेरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया आता है, इस केस में modulus of modulus sorry section modulus जो आता है उसकी वैल्यू क्या आएगी मेरी जेड की, ए क्यूब अपॉन में सिक्स रूट टू। ये जो आपको दिख रहा है ऑप्शन सी, ये आएगी इसकी, इस वाले केस में। कैसे निकालोगे भाई, अरे इस वाले केस में देखो आप बेस के रेस्पेक्ट में ये निकाल लो दोनों चीज़ें, ये दो ट्राइंगल दिख रहे हैं, जेड क्या होता है, जेड होता है मेरा आई बाय वाई होता है। तो आई क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर जो मेरा आई है वो होगा इसका सेक्शन मॉडुलस और इसका सेक्शन मॉडुलस, सॉरी इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, किसका ये जो आपको दिख रहा है सेक्शन। अब ये सेक्शन कैसा हो चुका है, सेक्शन तो हमारा ये, अभी जो हमारा सेक्शन है वो कैसा हो चुका है, ये अब हमारा डायमंड सेक्शन की तरह बन चुका है। ये, ये तो डायगोनल हो गया, ये हमारे। अब देखो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस भी हमारी ए रूट टू होगी, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस अगर मैं बोलूँ ये दूरी, भाई ये डायगोनल है, ये भी तो डायगोनल है, ये ए रूट टू है तो ये भी ए रूट टू है, तो इसका हाफ क्या हो जाएगा मेरा, A root two by two हो जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, इसका ये जो सेक्शन दिख रहा है इस सेक्शन का मुझे निकालना है जेड निकालना, जेड होता है आई बाय वाई। आई कैसे निकालूं, आई निकालने के लिए सिंपल सा तरीका है, आपको दो ट्राइंगल दिख रहे हैं इसमें, एक तो ट्राइंगल ये है, एक ये है, इन दोनों ट्राइंगल का आप इसके बेस के रेस्पेक्ट में निकाल लो क्या, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और दोनों को जोड़ दोगे तो किसका आ जाएगा, इस कंप्लीट का आ जाएगा। तो मैं इस वाले ट्राइंगल का बेस के रेस्पेक्ट में क्या होता है, बी एच क्यूब अपॉन में ट्वेल्व प्लस में इसका नीचे वाले का बी एच क्यूब अपॉन में ट्वेल्व अपॉन में वाई क्या हो जाएगा भाई, इस बॉडी के लिए वाई क्या हो जाएगा, यहाँ से लेके एक्सट्रीम फाइबर तक की डिस्टेंस, मतलब ये हो गई A root two by two हो जाएगी। अब इन दोनों को मैं लिख देता हूँ भाई, z बराबर b, यहाँ पर b क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस b हो गई मेरी A root two, H cube क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक की distance A root two by two का क्यूब अपॉन में ट्वेल्व प्लस में मैं टू करूँगा, टू की जगह भाई इसको दो से गुणा कर दूँ ना, ये सेम ही तो है, ये सेम ही तो हो गए, तो यहाँ लिख देता हूँ two B H cube upon में ट्वेल्व अपॉन में A root two by two, इसको मैं टू से ये कैंसिल भी कर देता हूँ, तो ये कितना आ जाएगा मेरा, दो से कट गया, बी एच क्यूब अपॉन में छः, तो ये बी हो गया, ये एच क्यूब हो गया अपॉन में सिक्स, ये तो मेरी कौन सी टर्म हो गई, ये वाली टर्म हो गई, और नीचे आएगा इसके A root two by two. अब आपको कुछ नहीं करना, आपको बस ये सॉल्व करना है। आप जब इसको सॉल्व करोगे तो ऑटोमेटिकली देखो ए रूट टू से तो ऑटोमेटिकली आपकी वैल्यू वही आएगी, मैं बता देता हूँ। ये ए रूट टू से ए रूट टू कैंसिल हो गया, छः नीचे आ गया, दो ऊपर चला गया, तो ये दो से, ये देखो इधर से तो मेरा क्या बच गया, इधर से मेरा बचा A, A root two by two का क्यूब कर देता हूँ मैं, ए क्यूब, और इधर हो गया मेरा रूट टू का क्यूब अपॉन में दो का क्यूब, दो दूनी चार दूनी आठ, ठीक है। उसके बाद में ये छः था, ये छः भी मेरा क्या हो गया, नीचे आ गया, और ये दो था, दो मेरा कहाँ चला गया, दो तो ऊपर चला गया और छः मेरा नीचे आ गया, दो ऊपर चला गया और छः मेरा नीचे आ गया। अब इसको अपन सॉल्व कर देते हैं, तीन बराबर दो ए क्यूब इंटू में रूट टू का क्यूब कितना हो गया ये, ये हो गया टू रूट टू अपॉन में दो तीन आठ चौबीस बारह एक बटे दो बी ए क्यूब एक दो बटे बारह एक बटे बारह रूट टू एक बटे बारह बिल्कुल सही एक बटे बारह तो a cube root two upon में ट्वेल्व, रूट टू के ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं अपन, तो ये हो गया मेरा ए क्यूब दो बटे बारह छः सिक्स रूट टू। तो मेरा आंसर आ गया a cube by six root two. देख लो ऑप्शन सी यही है, कुछ नहीं किया मैंने, सॉल्व किया है, आपको ये मगजमारी नहीं करनी भाई, यहाँ मैंने कर दी समझाने के लिए, क्योंकि अगर मैं नहीं लिखता ना तो आप सोचते सर ये कैसे आ गई। देखो इसमें आपको ये चीज़ नहीं सीखने को मिली हो कि अगर मुझे इस प्रकार के कोई सेक्शन का निकालना तो क्या किया मैंने, इस ट्रायंगल का निकाला बेस के रेस्पेक्ट में, इसका बेस के रेस्पेक्ट में दोनों को जोड़ दिया तो मेरे इसका आ गया क्या आई, इसका आई ये होगा। तो अब आपको डायरेक्टली ध्यान रखना ये वाली वैल्यू, ठीक है ना। और अगर आपसे कोई पूछे कि इसका, चलो वो और देख लेंगे आगे। तो अपना आंसर 273 में आ चुका है। 274, A beam has a square cross section of side A. The ratio of section modulus when the side in horizontal to the section modulus when it is rotated by 45 degree. वही क्वेश्चन पूछ लिया इसने, क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि हमारा सेक्शन मॉडुलस बताओ जब हॉरिजॉन्टल है और जब ये है, इन दोनों केसेस में आप रेशो बता दो। इस वाले केस में क्या होगा हमारा भाई, रेक्टेंगल का होता था B D square by six, यहाँ पर तो बी और डी का मतलब एक ही होता है, ए साइड ही तो होती है, ए क्यूब बाय सिक्स। तो इस वाले केस में होता है a cube by six section modulus, इस वाले में क्या होता है a cube by six root two, अभी तो पढ़ा था हमने। तो आप जब इसमें भाग दोगे तो रूट टू ऊपर चला गया, आंसर क्या आ गया मेरा रूट टू ऑप्शन डी। तो 274 में आ गया मेरा डी। अब देखते हैं हम 275, section modulus for hollow circular section of outer diameter D and inner diameter. Outer diameter D है, होलो है, इनर क्या है स्मॉल डी और आउटर क्या है कैपिटल डी। इसका आपको क्या निकालना है, तो pi D four minus small D four by sixty four capital D. ये क्या होता है, sorry thirty two capital D, thirty two capital.
ये क्या होगा आप ना सेक्शन मॉडुलस, सेक्शन मॉडुलस की बात कर रहा था ये हमसे। अगर ये हमसे ये सेक्शन मॉडुलस बोला था, इससे सेक्शन थर्टी टू होगा हमारा। सेक्शन मॉडुलस हमेशा क्यूब की टर्म में आता है, ध्यान रखना आपका। देखो अगर D four minus D four तो कुछ ना कुछ डी डायमीटर की पावर फोर ही होगी और नीचे डायमीटर मतलब D cube. Section modulus cube की टर्म में आएगा और हमारा जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया फोर की टर्म में आता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। तो हमारा आंसर क्या आएगा इसके अंदर, इसके अंदर हमारा ऑप्शन आएगा बी। वो सेक्शन मॉडुलस पूछ रहा था, अगर वो आपसे पूछता कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है तो सिंपल सा pi D four by sixty four minus pi small D four by sixty four, common ले सकते हो, pi by sixty four D four minus small D four, simple सी बात है। ये मेरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। वो क्या था, वो सेक्शन मॉडुलस था। Question number two seventy six, the ratio of the section modulus of a square section of side B and the and that of a circular section of diameter D is, <clears throat> तो इन दोनों का सेक्शन मॉडुलस पूछ रहा है, सेक्शन मॉडुलस का रेशो पूछ रहा है। तो सेक्शन मॉडुलस का रेशो आप कैसे निकालोगे, square section of side B, square section और उसकी साइड बी है, ये डी है, तो इसका क्या होता है मेरा B D cube by six, T B cube upon में six, B D square by B cube D का अपॉन सिक्स ही तो होता है ये, अभी तो लिखा था हमने। और ये डायमीटर डी है, इसका क्या होता है हमारा section modulus pi D four by sixty four. तो इन दोनों का अपन को रेशो निकालना है, तो आप इसमें करोगे तो सोलह तो मेरा pi D four by sixty four, pi D cube upon thirty two, ये हमारा ये क्या चल जाएगा, ये तो चला जाएगा ऊपर, ऊपर चला गया तो कितना हो गया ये, ये हो गया थर्टी टू अपॉन में पाई बाय सिक्स, ठीक, दो तिया छः, सोलह बटे तीन पाई, सोलह बटे तीन पाई बी क्यूब अपॉन में डी क्यूब। तो सोलह बटे तीन पाई बी क्यूब अपॉन में डी क्यूब है। इसके अंदर आपको एक छोटा सा करेक्शन करना है। क्या करना है, अपना आंसर तो क्या आया, ये क्वेश्चन अपन कर भी चुके हैं पहले, सोलह बटे तीन पाई बी क्यूब अपॉन में डी क्यूब, ये हमारा आंसर। लेकिन ये ऑप्शन में ही नहीं है, ऑप्शन में तो सोलह बटे तीन पाई है, ये बाकी चीज़ तो है नहीं। तो भाई ये जो, अ, दोनों की चीज़ है ना, ये सेम होगी। जैसे पिछले क्वेश्चन में देखा था ना, उसमें बोल दिया था सेम है, तो यहाँ पर ये दोनों चीज़ सेम है हमारी। तो आप ऊपर है ना, इसको साइड को आप डी लिख दो, कैपिटल डी, या फिर डायमीटर को बी लिख दो, एक चीज़ कर दो, तो हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। टू सेवेंटी, तो टू सेवेंटी सिक्स में क्या आएगा, ओनली सेकेंड। समझ गए ना भाई, सेम होगा तभी तो कटेगा ये, अदरवाइज कैसे कट जाएगा।
Two seventy seven. If Ix and Iy are the moment of inertia of a section about x and y, the polar moment of inertia. भाई पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है हमारा आई जेड जेड, या इसको बोलते हैं जेड से, जे से डिनोट करते हैं, या इसको डिनोट करते हैं आई पी से। एक ही बात है तीनों का मतलब क्या होता है ये moment of inertia about X axis plus में वाई, दोनों को जोड़ दोगे तो तीसरी एक्सिस के सापेक्ष में आ जाता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम क्या कहती है कि दो एक्सिस के रेस्पेक्ट में मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, किसी रेस्पेक्ट, किसी तीसरी एक्सिस के रेस्पेक्ट में निकालना है, तो बाकी दो के मोमेंट ऑफ इनर्शिया को आप जोड़ दो। तो आपको जेड के रेस्पेक्ट में निकालना था, एक्स और वाई को जोड़ दो। तो ये होता है हमारा पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया। और ये हमारी कौन सी थ्योरम, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। इसको आई जेड जेड, जे या I P किसी से भी डिनोट आप कर सकते हो। तो 277 में क्या आएगा हमारा ऑप्शन सी आ जाएगा। 278, polar moment of inertia of a solid circular shaft of diameter D is. अब एक नई चीज आ गई पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया। कोई सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट के लिए I Z Z क्या होगा, आई एक्स एक्स प्लस में आई वाई। और आप जानते हो सर्कुलर के लिए तो भाई हमारा आई एक्स एक्स ये दोनों बराबर होंगे, क्योंकि अगर आप इसका इस एक्सिस के रेस्पेक्ट में तब भी डायमीटर डी है, ऐसे निकालोगे तब भी डायमीटर डी है। तो ये होगा हमारा pi D four by sixty four plus में pi D four by sixty four, sixty four LCM ले लिया, pi, pi D four plus pi D four two pi D four, two से ये कैंसिल हो गया, pi D four by thirty two. तो आंसर क्या आ गया मेरा, pi D four by thirty two. बहुत सारी चीज़ एक जैसी है, ये pi D four by thirty two है, एक था मेरा pi D cube by thirty two. ध्यान क्या रखना, मैंने आपको बोला जहां कहीं मोमेंट ऑफ इनर्शिया बात आ गई, चाहे पोलर हो चाहे सिंपल हो कोई सा हो, उसमें 4 आएगी पावर, और जहां सेक्शन मॉडुलस बात आएगी वहां पर क्यूब आएगी। ऐसे आप कभी जिंदगी में भूलोगे नहीं। देखो आप दोनों में pi D four by thirty two है, ये pi D cube by thirty two है। कैसे पता चला? मोमेंट ऑफ इनर्शिया में हमेशा पावर 4 आएगी और उसमें 3 आएगी, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे। 279, if D and D are external internal diameter of a circular shaft respect its polar moment of inertia, तो वही होता है भाई P D four by thirty two minus pi D four by thirty two, option D हो गया। मैंने बताया था ना आपको बड़े वाले, कभी भी आपको होलो का निकालना है ना तो पहले ये बड़, इसको भी आप एक मान लो, ये तो हमारा कैसा है सॉलिड, अंदर का सर्कुलर, सॉलिड में सर्कुलर घट जाएगा। सॉलिड का क्या होगा भाई, सॉलिड का होता है हमारा pi D four by thirty two, इसका क्या होगा pi D four by thirty two, इसमें से ये सेक्शन तो है ही नहीं तो ये घट जाएगा, तो इसमें से कॉमन ले लिया पाई बाय थर्टी टू, तो क्या बचा D four minus D four. अगर ये बात करता मेरे मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, पोलर की नहीं बोलता, तो ये 64 ही है, तो मैं आपको बता चुका, तो ये 64 हो गया। कुछ नहीं करना, बड़े में से छोटे वाले को घटा देंगे, तो आंसर क्या आ गया इसमें, डी ऑप्शन आ गया। क्वेश्चन नंबर 280 देखते हैं।
A right circular cone of the base 3 metre diameter and 4 metre height, weight, weight 2 kilonewton. Right circular cone है, कोन कैसा होता है भाई? ऐसा होता है, और सॉलिड बॉडी होती है, जैसे हमारी सॉफ्टी होती है, सॉफ्टी होती है तो हम खाते हैं। बेस तो 3 मीटर है और <coughs> हाइट है इसकी 4 metre. What is the distance of its centre of gravity above the, इस बेस से सेंटर ऑफ ग्रेविटी कितनी हाइट पर होगी? ये हमारा सॉलिड है, ये हमारा कोई सरफेस नहीं है। सॉलिड का मतलब ठोस चीज है, तो ठोस चीज का जैसे हमारी प्लम बॉब होती है, सावड़ जिसको बोलते हैं अपन, वो भारी होती है, तो उसका कहाँ होता है? उसके अंदर होगा कहीं ना कहीं। कितनी दूरी पर होता है? ये जो टोटल हाइट होती है उसके एच बाई फोर डिस्टेंस पर होता है। तो हाइट कितनी है? 4 मीटर। तो नीचे से कितनी दूरी पर होगा? यहाँ से 1 मीटर की दूरी पर होगा। तो हमारा आंसर क्या आएगा इसके अंदर? 1 मीटर। तो 280 में आएगा ए। अब देखते हैं 281, अब देखते हैं हम 281। तो 281 क्या कहता है? ये the centre of gravity of a right circular solid cone of height h measured along the vertical axis is at a distance, अभी तो बताया था एच बाय फोर दूरी पर होती है राइट सर्कुलर कोन की। अब देखते हैं 282 देखते हैं 282 क्या कहता है? In the T section as shown in figure, distance of neutral axis from top is, top से न्यूट्रल एक्सिस की डिस्टेंस आपको निकालनी है, मतलब आपको सीजी पूछ रहा है। न्यूट्रल एक्सिस कहाँ पर होगी भाई? सीजी पर ही तो होगी। ये दूरी है यहाँ से यहाँ तक 500, ये 100 है, ये 400 है, और ये भी यहाँ से पूछ रहा है। इसको मैं ए ए बोल देता हूँ। तो देखो भाई आप कैसे निकालते हो, आप पढ़े होंगे किसके अंदर, डिप्लोमा में। तो आपको सीजी निकालना है, मतलब वाई बार निकालना है इसका। तो वाई बार कितनी दूरी कैसे निकालोगे आप? वाई बार जो होता है मेरा वो होता था A one Y one plus A two Y two upon A one plus A two, यही तो होता था। ए वन वाई वन क्या है, पूरे पूरे सेक्शन को आप अलग अलग एरिया में डिवाइड करते थे। तो मैंने एक तो इसको मान लिया एरिया, एक ये दूसरा सेक्शन ये मान लिया। तो इसका सीजी तो यहाँ पर होगा ऊपर से 50 पर, मतलब ये हो गया मेरा वाई वन बराबर 50। और इसका सीजी कहाँ पर होगा, इस 500 के हाफ मतलब 250 पर। तो टॉप से कितनी दूरी पर हो गया ये, टॉप से हो गया, देखो इसका हाफ यहीं, इसके ये जो सेकंड पोर्शन है मेरा ये वाला, ये 500, तो इसका सीजी कहाँ पर रेक्टेंगल का सेंटर पर ही तो होता है। तो ये पूरा 500 है तो इसका हाफ 250 यहाँ पर होगा। इसकी दूरी टॉप से कितनी होगी, ये हो गई 250 प्लस में यहाँ से यहाँ तक की दूरी 100, 350। तो ये क्या है मेरा, ये है वाई टू बार कितना, साढ़े तीन सौ एम एम। तो ये बात क्लियर है। तो मेरा A one area A one कितना हो गया, इसका एरिया पहले वाले का 400 गुणा 100, दूसरे वाले का 500 गुणा 100। तो ए वन पता है, ए टू पता है, वाई वन पता है, वाई टू पता है, इसमें पुट कर देता हूं और मैं आंसर को निकाल देता हूं। तो मैं इन चारों चीजों को पुट करता हूं वन बाय वन।
तो देखो भाई इसके कैलकुलेशन करेंगे अपन। ए वन कितना है एरिया, चार सौ गुणा सौ, इंटू में वाई वन कितना है पचास, प्लस में ए टू कितना है इसका एरिया पाँच सौ गुणा सौ, इंटू में वाई टू कितना है यहां से यहां तक साढ़े तीन सौ, अपॉन में A one plus A two, A one कितना था चार सौ गुणा सौ, ए टू कितना था पाँच सौ गुणा सौ। अपन को शॉर्ट में करना है तो भाई कैसे करें, आपको दिख रहा नहीं थे कितने जीरो आ रहे हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो इन चार जीरो से अपन कॉमन ले सकते हैं। तो इन चार जीरो से मैं देखो शॉर्ट में कर रहा हूँ भाई, मतलब नीचे से मेरे चार जीरो तो कॉमन आ जाएंगे, अंदर क्या बच जाएगा चार प्लस पाँच बराबर नौ बच जाएगा नीचे। ऊपर भी मेरे चार चार जीरो दोनों तरफ से कॉमन आ जाएंगे, तो मैं ऊपर नीचे सब जगह चार जीरो काट देता हूँ, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब देखो ऊपर क्या बच गया, ऊपर बच गया मेरा चालीस इंटू पाँच दो सौ, प्लस में पचास गुणा पैंतीस, तो पैंतीस पंजे कितना होता है, पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर दूनी एक सौ चालीस, एक सौ चालीस अब एक सौ पचहत्तर, सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ पचास बटे नीचे बच गया मेरा नौ, तो सत्रह सौ पचास दो सौ कितना हो गया उन्नीस सौ पचास बटे नौ, उन्नीस सौ पचास में नौ का भाग दोगे कितनी बार जाएगा, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, दो से स्टार्ट है क्या कुछ, बिल्कुल है, दो से स्टार्ट क्या है मेरा डी है, बी है और डी है, तो भाई दो सौ, दो सौ तो पूरा पूरा आएगा नहीं, अट्ठारह सौ होता तब तो मेरा दो सौ आता, तो मेरा आंसर क्या होगा इसके अंदर डी हो गया मेरा दो सौ सोलह एम एम। ऐसे आपको शॉर्ट में करना है। तो मेरा दो सौ बयासी में क्या आंसर आ चुका है, दो सौ बयासी मेरा आंसर आया है दो सौ सोलह एम एम। अब हम देखें टू एटी थ्री को। मैं आपको एक राय दूंगा, इस प्रकार के क्वेश्चन हो, वैसे मैं आपको एग्जाम से जस्ट पहले भी मैं आपको एक वीडियो बनाकर डालूंगा जिसमें बताऊंगा strategy of exam hall, exam hall में हम किस तरह से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें, वहां पर मैं आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल इतना समझो, इस प्रकार के क्वेश्चन आए तो देखते उनको तुरंत छोड़ देना, विद इन वन सेकेंड आपको समझ में आ जाए, आ जाना चाहिए कि भाई इसके अंदर मेरे को कम से कम कैलकुलेशन करनी है, इसके अंदर उसको तुरंत छोड़ दो। क्यों छोड़ना है मैं आपको बताऊंगा फर्दर। टू एटी थ्री देखिए, the radius of gyration of rectangular section from a centroidal axis parallel to the width is. अब ये नई चीज आ गई रेडियस ऑफ जायरेशन, इसको अपन के से भी डिनोट करते हैं, आर से भी डिनोट करते हैं। ये होता है हमारा I by A. Moment of inertia upon A का जो स्क्वायर रूट होता है वो होती है हमारी रेडियस ऑफ जायरेशन। ये किसी भी पॉइंट से वो दूरी होती है जहां पर कंप्लीट मास हमारा माना जाता है कि यहां पर लग रहा है, ठीक है, उस डिस्टेंस को ही अपन क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ जायरेशन, उसको आर या के से डिनोट किया जाता है, ठीक है ना। अब ये रेक्टेंगल की पूछ रहा, निकाल दो भाई रेक्टेंगल की, तो रेक्टेंगल की वैल्यूज पुट कर दो इसमें। आई होता है B D cube upon twelve, A होता है बी डी, इससे ये कैंसिल हो गया, ऊपर बच गया डी स्क्वायर अपॉन ट्वेल्व, तो आर बराबर डी स्क्वायर का रूट क्या हो जाएगा, डी रूट ट्वेल्व। ट्वेल्व को अपन क्या लिख सकते हैं, चार तिया बारह, चार का रूट दो होता है वो बाहर आ गया, अंदर क्या बच गया, D by two root three. तो आंसर क्या आएगा इसमें मेरा, D by two root three. अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी, क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी देखते हैं ये क्या कहता है। The distance of a point where the whole area of a body is assumed to be concentrated from a given axis is called. जहां पर पूरे पूरे बॉडी का एरिया कॉन्सेंट्रेट माना जाता है वो डिस्टेंस क्या कहलाती है उस एक्सिस से, अभी तो बताया था रेडियस ऑफ जायरेशन के। तो ऑप्शन इसमें कौन सा आएगा, ऑप्शन डी आएगा। तो हमारी जो यूनिट थी ये अपनी कंप्लीट हो चुकी है। अब अपन देखेंगे नेक्स्ट यूनिट और नेक्स्ट क्वेश्चन 285, वो है बेंडिंग स्ट्रेस। अब देखो bending stress, the bending equation is written by, सबसे पहले यही चीज M upon I sigma upon Y E by R, जहन में होनी चाहिए वाली इक्वेशन आपके, वहां पर कंफ्यूज नहीं हो जाए M upon I Y by sigma था या आर बाई क्या था, ऐसा नहीं होना चाहिए। M upon I sigma Y E by R, option क्या आएगा इसमें, ए आएगा। दो सौ छियासी क्या कहता है, the bending stress on a prismatic beam is, तो इसी इक्वेशन से बहुत सारी चीज निकलती है, M upon I sigma upon Y, ये बेंडिंग स्ट्रेस है, तो बेंडिंग स्ट्रेस क्या हो गया मेरा, M into Y by I. Bending moment पूछता तो sigma upon Y into I, और आई बाई आई को क्या बोलते हैं अपन, जेड बोलते हैं। तो बेंडिंग मोमेंट हो गया सिग्मा इंटू जेड और सिग्मा हो गया मेरा M into Y by I, या फिर अपन इसको कह सकते हैं एम बाई जेड, कैसी बोलो। तो इसमें तो आंसर कैसा पूछ रहा है, आई वाई और एम की टर्म में, तो क्या हो जाएगा एम वाई बाई आई। रटना मत इन चीज़ों को कभी भी, डायरेक्टली ध्यान रखो वो इक्वेशन वहीं से इक्वेशन से तुरंत निकालो, एग्जाम हॉल के अंदर आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा। 287, consider the following statements. The theory of simple bending assumes that, कौन क्या क्या चीज मानती है सिंपल बेंडिंग के अंदर। The material of the beam is homogeneous isotropic obeys Hooke's law, बिल्कुल सही बात है, मैंने सारे एजम्पशन लिखवाए हुए हैं आपको। दूसरा है plane section of the beam remain plane after section. इसका मतलब क्या होता है, जो हमारी स्ट्रेन है ना वो कांस्टेंट है, मतलब अगर हमारी बीम बेंड होने के बाद होगी तो ऐसी हो जाएगी, ऐसी, ठीक इस तरह से बेंड होगी। ऐसा नहीं होगा कि बीम हमारी ऐसे हो रही है, मतलब प्लेन सेक्शन जो पहले था वही बाद में, स्ट्रेन हमारी क्या है, कांस्टेंट। और ये कैसा बनता है, ये सेमी सर्कुलर आर्क की तरह, जैसे अगर कोई सर्किल है तो इसकी आर्क ये हो गई, इस तरह से बेंड होगा। मतलब किस तरह से बेंड होगा कि इसकी कुछ ना कुछ रेडियस होगी, इस तरह से बेंड। ये कुछ इसके अजम्पशन होते हैं प्योर बेंडिंग के, थ्योरी ऑफ प्योर बेंडिंग के। तो दूसरा भी सही है। तीसरा कहता है each cross section of the beam is symmetric about the loading plane. Each cross section क्या है, सिमेट्रिक है, बिल्कुल सही बात है। चौथा, Young's modulus are the same for tension compression. Tension और टेंशन और कंप्रेशन दोनों के लिए ई की वैल्यू क्या रहेगी मेरी, सेम रहेगी। सारे ही अजम्पशन उसके बिल्कुल राइट है। तो ऑप्शन क्या आएगा इसमें मेरा, डी आएगा। अजम्पशन पर क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है हमारे बेंडिंग स्ट्रेस वाले यूनिट से, तो इसलिए इसको हल्के में ना लें। 288 देखते हैं, ये कहता है which of the following is an assumption made in the theory of simple bend. कौन सा माना जाता है? The value of Young's modulus varies in tension compression. Young's modulus की वैल्यू वेरी, चेंज होती है टेंशन कंप्रेशन, बिल्कुल नहीं, गलत बात है ये तो। दूसरा, material of the beam is not homogeneous, homogeneous नहीं होता, ये भी गलत बात है। Beam material within elastic limit does not obey, does not obey, वो ऑबे करता है, उसको फॉलो करता है, उसको ये भी नहीं है। तो ऑप्शन डी क्या है, the beam is in equilibrium, ये हमारा बिल्कुल सही है। तो 288 में क्या आएगा, डी आएगा। 289 की बात करते हैं अगर, which among the following is the correct assumption in the theory of simple bending, कौन सा सही है? The loads act perpendicular to the beam axis, beam की एक्सिस के बिल्कुल परपेंडिकुलर लगेंगे, सही बात है। The beam bends to a circular arc, अभी बताया था, ये भी सही बात है। The beam is initially straight of constant cross section, start में स्ट्रेट होती है, इसका क्रॉस सेक्शन प्रिज्मेटिक होता है, कांस्टेंट रहता है, ये भी सही बात है। तीनों तीनों मेरे सही हैं। तो 289 में क्या आएगा मेरा ऑप्शन सी आएगा, A B C. 290, the assumption in the theory of bending of beam is, वही अजम्पशन पे क्वेश्चन है। मटेरियल इज होमोजीनियस, सही है। Material is isotropic, right. Young's modulus is same in tension as well as compression, right. All option are correct, right. Option D आएगा। तो आपको तब होगा वही चार, हमारे चार पाँच अजम्पशन है जिस पर कितने सारे क्वेश्चन बन चुके हैं, तो आपको तब पता होंगे जब आपको अजम्पशन पता हो। 291, the relationship between the radius of curvature, bending moment M and flexural rigidity E I. देखो भाई ई आई जो मल्टीप्लीकेशन है, इस मल्टीप्लीकेशन इस टर्म को हम क्या बोलते हैं, फ्लेक्सुरल रिजिडिटी। ए ई जो मल्टीप्लीकेशन होता है उसको बोलते हैं एक्सियल रिजिडिटी, ठीक है ना। जी जे जो टर्म होता है इसको बोलते हैं शीयर रिजिडिटी। ये है फ्लेक्सुरल, ये है एक्सियल और ये शीयर रिजिडिटी। ध्यान रखना इन चीजों को। तो आपको ये रिलेशनशिप पूछ रहा है, कैसे निकालोगे? अरे बेंडिंग इक्वेशन से निकाल देंगे भाई, M upon I E by R. तो आर क्या हो गया, ई आई बाय एम।
ऑप्शन बी मिल रहा है मेरा, ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन बी है, तो 291 में बी आएगा। अब देखते हैं भाई 292, 292 क्या कहता है? A prismatic bar when subjected to pure bending assumes the shape of, कैसी शेप होती है उसकी? आर्क होती है, सेमी सर्कल, सर्कल की आर्क होती है। ये मैंने आपको बताया था। 292 में क्या आएगा? आर्क आएगा। 293, the most economical section in bending is I section. Most economical section कौन सा होता है? आई। क्यों होता है वो मैं आपको बताता हूं। देखो एक तो मेरा सेक्शन है रेक्टेंगल, रेक्टेंगल सेक्शन हो चाहे कोई सा भी सेक्शन हो, सभी सेक्शन के लिए बेंडिंग स्ट्रेस क्या रहता है? कांस्टेंट, ऐसा ही बनेगा हमेशा, ट्रायंगुलर बस फिक्स रहेगा। इसके लिए भी कैसा बनेगा? बेंडिंग स्ट्रेस ट्रायंगल बनेगा। अगर ये सर्कुलर होता तब भी कैसा बनता? ट्रायंगल बनता। ये वाली वैल्यू मेरी फिक्स रहती। क्यों? मुझे कौन बताता है ये? Sigma M upon I sigma upon Y. तो बेंडिंग स्ट्रेस क्या होगा? सिग्मा बराबर एम अपॉन टू में। तो ये सिग्मा जो है केवल किस पर किस पर निर्भर कर रहा है? वाई पर। मतलब न्यूट्रल एक्सिस से जितनी दूरी पर आप जाओगे वाई बढ़ेगा तो सिग्मा बढ़ेगा। ये देखो बढ़ता जा रहा है, इससे नीचे जा रहा है तब भी बढ़ता जा रहा है। तो ये क्या है? कांस्टेंट रहता है, मतलब सभी शेप के लिए ऐसा ही बनेगा ट्रायंगुलर। तो अब देखो आपको दिख रहा है कि मेरा सेंटर पर जो है बेंडिंग स्ट्रेस जीरो था, तब भी मैंने इतनी विड्थ दी हुई है। क्रॉस सेक्शन क्या है, इसकी विड्थ इतनी दी हुई है। ऊपर इससे ज्यादा है तब भी इतनी विड्थ दी है, टॉप पर सबसे ज्यादा है तब भी इतनी विड्थ दी हुई है। मतलब ये जो मेरा बीच का मटेरियल है मैंने बहुत ज्यादा लगा रखा है फालतू, जबकि इतने मटेरियल की जरूरत थी नहीं। क्यों? क्योंकि वहां पर बेंडिंग स्ट्रेस तो बहुत कम थे। अब इसमें देखो, इसमें यहां सेंटर पर मैंने देखा बेंडिंग स्ट्रेस कम है तो मैंने विड्थ कम दी है, मतलब मटेरियल मैंने कम लगाया है। और कहां पर ज्यादा था मेरा बेंडिंग स्ट्रेस? टॉप पर, तो टॉप पर मटेरियल ज्यादा है। तो ये मेरा बिल्कुल इकोनॉमिकल है, खर्चा कम लगेगा। क्यों? यहां पर देखो ये रेक्टेंगल से ही तो कट के बना है, इतना हिस्सा मैंने हटा फेंक दिया, फेंक दिया मतलब यूज ही नहीं किया, इतना मटेरियल आपने लगाया नहीं, आपका 5 किलो का बनता, अब 3 किलो में बन गया आपका। तो बेंडिंग स्ट्रेस तो अब भी, भी झेल रहा है और ये वाला भी झेल रहा था, लेकिन इसमें मटेरियल मेरा वेस्ट हो रहा था, इसमें मटेरियल वेस्ट नहीं हो रहा, इसमें बेंडिंग स्ट्रेस एंड पर ज़्यादा है तो यहाँ पर हम, हमारा जो सेक्शन है हमने ज़्यादा लिया, इसलिए I section को क्या बोलते हैं अपन? मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन कहते हैं। क्लियर है बात? 294, in a section undergoing pure bending the neutral surface is subjected to, neutral surface जो होता है हमारा कौन सा होता है? न्यूट्रल एक्सिस, वहां पर स्ट्रेन क्या होती है हमारी? जीरो होती है। देखो भाई मान लीजिए ये इस तरह से ये, तो ये क्या है ऊपर ऊपर कम, कंप्रेशन नीचे टेंशन, ये जो सरफेस है कौन सा? न्यूट्रल, इस पर हमारी स्ट्रेन क्या होगी? जीरो होगी। इससे नीचे तो बढ़ रही है, उससे ऊपर घट रही है, इस पर क्या होती है हमारी स्ट्रेन? जीरो होती है, जीरो स्ट्रेन। 295 देखते हैं, 295 देखते हैं इसके बाद।
ये कहता है when a rectangular beam is loaded transversely the maximum compressive stress develops on. ये सिंपली सपोर्टेड बीम की बात करा जनरली। तो देखो भाई मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेसेस सबसे ज़्यादा कहाँ पर होंगे, ये डायग्राम हमारा यही तो होता है, ये तो हमारा प्लस ये माइनस, ये सबसे मैक्सिमम टॉप पर होते हैं। टॉप मतलब टॉप अपर भी हो सकता है, टॉप का मतलब एक्सट्रीम पर, टॉप भी हो सकता है बिल्कुल, बॉटम भी हो सकता है। तो सबसे ज़्यादा कंप्रेसिव कहाँ पर होंगे, टॉप पर ही तो होंगे, और सबसे ज़्यादा टेंसाइल बॉटम पर होंगे। तो इसमें आंसर क्या आएगा मेरा, टॉप पर आएगा। और अगर ये बीम मेरी कैसी होती, सिंपली सपोर्टेड ना होकर के अगर ये मेरी कैंटिलीवर बीम होती है ऐसी, और आप यहाँ पर लोड लगाओगे तो कैंटिलीवर बीम में तो क्या होता है, वो तो यूँ झुकती है भाई, यूँ झुकेगी तो टॉप पर तो टेंशन, नीचे कंप्रेशन। और इसका भी डायग्राम कैसा बनेगा मेरा, इसका डायग्राम ऐसा बनेगा कि टॉप पर तो मेरे टेंशन है, बॉटम पर कंप्रेशन। तो कैंटिलीवर अगर वो बोलता है आपको तो कंप्रेसिव स्ट्रेस सबसे ज़्यादा कहाँ पर होंगे, बॉटम फाइबर पर। और अगर हमसे बोलता है किसकी, सिंपली सपोर्टेड बीम की, तो कहाँ पर होंगे, टॉप पर। उसने कुछ नहीं बोल रखा, मतलब सिंपली सपोर्टेड बीम है तो कंप्रेसिव होंगे यहाँ पर मैक्सिमम। बस आपको ध्यान रखना, इसमें देखो ऊपर टेंशन होती है, नीचे कंप्रेशन, कुछ नहीं बोल रखा तो टॉप फाइबर लिख दिया हमने आंसर। 296, क्वेश्चन नंबर 296, the stress in any fibre in a beam subjected to bending depends upon, किस पर डिपेंड करता है स्ट्रेस किसी भी फाइबर में? अभी तो बताया था sigma upon Y is equals to M upon I. I किसी भी सेक्शन का कांस्टेंट रहता है, B D square by six, pi D four by six, ये तो कांस्टेंट हो गया। मोमेंट भी उस पर जो लग रहा है लोड के कारण वो फिक्स हो गया। तो चेंज क्या हो रहा है, वाई तो चेंज हो रहा है। तो जैसे जैसे आप न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर जा रहे हो वैसे वैसे ये मेरा बढ़ता जा रहा है बेंडिंग स्ट्रेस, नीचे जा रहे हो तो भी बढ़ता है। तो किस पर डिपेंड कर रहा है ये, वाई पर डिपेंड कर रहा है। तो आप देखो इसमें distance of fibre from neutral axis, fibre की डिस्टेंस कहां से, न्यूट्रल एक्सिस से, उस पर डिपेंड करता है ये। तो सिग्मा में हमारा आंसर क्या आएगा 296 में, इसमें आएगा मेरा आंसर ए। अब देखते हैं 297, the maximum compressive stress in a cantilever beam. अब कैंटिलीवर बोल रहा है तो कैंटिलीवर में कहां पर होता है भाई, इस पर लोड लगाओगे तो ये नीचे जाएगी ऐसे, ऊपर टेंशन नीचे कंप्रेशन, सबसे ज्यादा कंप्रेशन बॉटम मोस्ट फाइबर में, इसमें क्या आएगा bottom fibre at the support, support पर जो हमारा बॉटम फाइबर है उसमें होंगे। अब देखते हैं हम 298, in the theory of bending the assumption that plane section before will remain plane after bending is made to ensure that. इसका मतलब मैं आपको बता चुका हूं पहले ही, इसका मतलब क्या होता है कि पहले बेंडिंग से पहले सेक्शन ऐसा था, बेंडिंग के बाद भी क्या है, ऐसा रहेगा। बेंडिंग के बाद ऐसा नहीं कि सेक्शन हमारा ऐसा हो गया या बेंडिंग के बाद हमारा सेक्शन ऐसा हो गया, ऐसा नहीं होगा। इसका मतलब उसमें स्ट्रेन क्या है हमारी, कांस्टेंट है। Strain is proportional to the distance from the neutral axis. Strain जो है हमारी ये कांस्टेंट रहेगी और वो किस पर डिपेंड करेगी, केवल यहाँ से ऊपर और नीचे जाएंगे, वही ये डायग्राम बनेगा हमारा, उल्टा बना दिया मैंने, ये डायग्राम बनेगा। तो ये यही बता रहा है, यही इंप्लाई कर रहा है कि plane section remain, uh, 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 plane after bending, before bending, दोनों टाइम क्या है, uh, हमारा प्लेन ही रहेगा। इसका मतलब क्या है, जो स्ट्रेन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसके, वो चेंज नहीं होगी इस तरह से, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 299, 299 में कहता है the shape of cable under uniformly, आप 299 को स्किप करो क्योंकि इस क्वेश्चन में कुछ डेटा इनसफिशिएंट है, ये क्वेश्चन पूरा पूरा नहीं लिखा है, इसको मैं बाद में देख करके बता दूंगा ये क्वेश्चन क्या था एक्चुअल में। ये या तो, अ, कहीं ना कहीं पे गड़बड़ हुई है तो प्रिंटिंग में, या फिर उसको दिया नहीं क्या, ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है कुल मिला करके, ठीक है ना। 299 को छोड़ो आप, इसमें आप समझ ही नहीं पाओगे क्या कह रहा है। Shape of cable under uniformly distributed UDL लग रहा है हॉरिजॉन्टल, ऐसे यूडीएल ऐसे लग रहा है यूडीएल, यही तो हो गया हॉरिजॉन्टल यूडीएल, ये तो भैया वर्टिकल यूडीएल। तो ये क्या क्वेश्चन पूछ रहा है अपन देखेंगे इसको। 299 को आप स्किप करो, इसे नहीं करना आपको, एक्चुअल जो क्वेश्चन होगा वो मैं आपको बता दूंगा। 300, of the several prismatic beams of equal length the strongest in flexure is the one having maximum. आप स्ट्रेंथ को किस चीज़ से मेजर करोगे? आपने देखा जो मेरा स्ट्रेस होता है वही तो स्ट्रेंथ होती है। तो सिग्मा बेंडिंग के अंदर बात करते हैं तो सिग्मा क्या होता है, M upon I sigma by Y. तो सिग्मा जितना ज़्यादा एम बराबर सिग्मा आई बाय वाई बराबर सिग्मा इंटू जेड। ये चीज़ मैं पहले ही बता चुका आपको, जिस बीम का जितना ज़्यादा सेक्शन मॉडुलस होगा उतना ही ज़्यादा मोमेंट कैरी करेगा, जितना ज़्यादा मोमेंट कैरी करेगा वो उतनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। तो स्ट्रेंथ को या स्ट्रॉन्गेस्ट पोर्शन को आप किससे जज करोगे, उसके सेक्शन मॉडुलस से। जितना ज़्यादा सेक्शन मॉडुलस होगा उसकी स्ट्रेंथ उतनी ही ज़्यादा होगी, वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। तो हमारा आंसर क्या आएगा इसके अंदर, सेक्शन मॉडुलस। बात क्लियर है कि नहीं? तो 300 तक हो चुके हैं, बाकी क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.